सो, आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूँ kaise आप इस तरह का trending attitude reel video editing kar sakte ho. तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना और जल्दी से हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को एडिट करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं capcut एप्लीकेशन, क्योंकि capcut एप्लीकेशन में हमें सारा इफेक्ट से देखने को मिल जाएगा। और capcut के बारे में आपको एक चीज़ पता होगा, इसे यूज करने से पहले हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन को ओपन करके कनेक्ट कर ले रहा हूँ। आपके पास जो वीपीएन होगा उसे ओपन करके कनेक्ट कर लेना। अगर वीपीएन नहीं है तो प्ले स्टोर से जाके कोई सा एक वीपीएन इंस्टॉल कर लेना, ठीक है, देन कनेक्ट कर लेना। मतलब capcut यूज़ करने से पहले वीपीएन से कनेक्ट करना ही पड़ेगा। उसके बाद capcut को आप ओपन कर लेना एंड न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके जस्ट अपने वीडियो को आपको सेलेक्ट आउट करना है। जैसे कि मैं इस वाले वीडियो को एडिट करने वाला हूं तो इसे सेलेक्ट करके ऐड कर ले रहा हूं। आपके पास जो वीडियो होगा या फिर जिसे आप एडिट करना चाहोगे उसे जस्ट यहां ऐड कर देना। नए वाले capcut में कुछ इस तरीके का एक मोड आया हुआ है जो कि उतना अच्छा नहीं है, तो इसलिए हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और इसे नॉर्मल कर देंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो वीडियो है वो ऐड हो चुका है और बिल्कुल सिंपल सी वीडियो है, ठीक है, बिल्कुल ही सिंपल है, ना slow motion है, ना कलर्स है, ना इफेक्ट है, कुछ भी एडिटिंग नहीं है। तो बेसिक से लेके पूरा एडवांस तक मैं आपको एडिट करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला जो काम होता है वो ये होता है कि आपको यहाँ म्यूट कर देना है। ये जो रहता है ना आ, म्यूट, उसे आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि इसे आप क्लिक करोगे ना तो आसपास के जो हवा ये सब आया होगा वो सारे हट जाएंगे, ठीक है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे म्यूजिक ऐड कर लेना है, क्योंकि उसी म्यूजिक के अकॉर्डिंग सारा एडिटिंग होने वाला है, ठीक है। म्यूजिक को ऐड करने के लिए आप ओवरले के ऊपर क्लिक करना, ऐड ओवरले के ऊपर क्लिक करना और एक वीडियो ऐड करना, ठीक है। उस वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर लेना। ये वाला जो वीडियो है ना आप देख सकते हो जो मैंने प्रीव्यू में लगाया हुआ था, ठीक है। तो ये वाला वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इसी में हमारा म्यूजिक है। तो इसका म्यूजिक निकालने के लिए आप यहाँ स्क्रॉल करना, एक्सट्रैक्ट ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना तो ऑडियो एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, मीन्स आपको म्यूजिक मिल जाएगा। अब अगर आप चाहो तो इस वीडियो को डिलीट कर सकते हो, हटा सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंडेड करूंगा या फिर सजेस्ट करूंगा कि इसे आप यहां से ना हटाओ, इसे आप छोटा करके एक कॉर्नर में रख दो। इससे होगा ये ना कि हम इसकी हेल्प से, मीन्स हम थोड़ा इससे हेल्प ले सकते हैं कि कहाँ पे कौन सा इफेक्ट ऐड करना है ताकि हमारी वीडियो बिल्कुल सेम बन सके, ठीक है। अगर ये रहेगा तो हमें थोड़ा आसानी होगा कि हाँ यहाँ पे ये इफेक्ट ऐड करना है, यहाँ ये ये करना है, तो हम ईजिली अपनी वीडियो को एडिट कर सकेंगे, ठीक है। इसलिए आपको इस टाइप का जो वीडियो होगा उसे रखना है, ना कि डिलीट करना है, ओके।
तो सबसे पहले हम अपनी वीडियो को कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं, क्योंकि आप देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल सी वीडियो है जो कि यार उतनी अच्छी लग नहीं रही है, ठीक है। तो कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, स्क्रॉल करके जस्ट यहाँ पे एक एडजस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। आपको स्टार्टिंग में एक ऑटो एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इसको सेलेक्ट करके इसे पूरा मैक्स कर देना। तो ये क्या है कि ऑटोमेटिकली आपकी वीडियो को एडिट कर देगा, जैसे कि इतना था और इसने एडिट किया तो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। उसके बाद ब्राइटनेस को आप यहाँ से इंक्रीज कर देना एंड सेचुरेशन को भी इंक्रीज कर देना। देन आपको जस्ट यहाँ पे एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज या डिक्रीज करके देख लेना, जैसा आपकी वीडियो में सूटेबल लगे। तो डिक्रीज करने पे ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, सो हम डिक्रीज कर देंगे। उसके बाद आप हाईलाइट को थोड़ा सा इंक्रीज कर देना, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये नॉर्मल था और ये एडिट होने के बाद जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर एडवांस लेवल का आपको एडिटिंग करना है तो जस्ट आप यहाँ एच एस एल में आके नॉर्मल से यहाँ जो कलर्स हैं उनको हेल्प से आप एडवांस कलर ग्रेडिंग कर सकते हो। जैसे कि इस कलर के ऊपर हम क्लिक करते हैं येलो के ऊपर एंड इसे और येलो इस कन्वर्ट करते तो आप देख पाओगे बैकग्राउंड में जो है वो येलो कलर आ जा रहा है पत्ते ये सब में, जो कि लिटिल बिट अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इसे रख लेते हैं एंड ग्रीन कलर को चेंज करके देखते हैं कैसा आता है। ग्रीन कलर ऐसा बन रहा है जो कि अच्छा लग रहा है, इसमें भी पीला पीला था, हमारे वीडियो में भी पीला पीला आ गया तो अच्छी लग रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कलर ग्रेडिंग कर देना, उसके बाद आपको बैक कर देना है। मीन्स कलर ग्रेडिंग वाला तो काम हो चुका। अब उसके बाद हम यहाँ पे slow motion करेंगे, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को ऑब्जर्व करो तो इसमें काफ़ी सारे slow motion किए हुए हैं, ठीक है। तो slow motion करने के लिए आपको अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, स्पीड के ऊपर जाना है, कर्व में जाना है और यहाँ से कस्टम के ऊपर क्लिक करके आपको एडिटिंग करना है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स आपको मिलते हैं, इनकी हेल्प से आप slow motion and fast motion कर सकते हो। जहाँ पे भी आप स्लो करना चाहोगे उस वाले पॉइंट को पकड़ के आप नीचे कर देना, स्लो हो जाएगा। जहाँ आप फास्ट करना चाहोगे उस वाले पॉइंट को पकड़ के ऊपर कर देना। तो ये इसका एक बेसिक है कैसे स्लो एंड फास्ट किया जाता है। अब उसके बाद आप अपने वीडियो को ऑब्जर्व करो एंड देखो कहाँ स्लो करना अच्छा रहेगा, कहाँ फास्ट करना अच्छा रहेगा। जैसे कि हम अगर अपने वीडियो का स्टार्टिंग में थोड़ा सा नॉर्मल रखें, उसके बाद स्लो कर दे तो बड़ा अच्छा लगेगा। तो यहाँ थोड़ा सा आगे तक आते हैं और एक बीट ऐड कर देते तो यहाँ तक नॉर्मल हो जाएगा। अब उसके आगे वाला जो पॉइंट होगा उसे नीचे कर देंगे तो स्लो हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो इतना नॉर्मल, उसके बाद स्लो, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब उसके बाद थोड़ा सा हमें इसे फास्ट करना चाहिए, जहाँ पे हमारे ये चश्मा उतार रहे तो उस वाले पॉइंट के ऊपर एक बीट ऐड कर देना एंड ऊपर कर देना, तो यहाँ पे जो होगा वो फास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको जैसा सही लगता है, जहाँ जहाँ जो ऐड करना आप चाहते हो वहाँ वहाँ पे बीट को ऐड करना। स्लो करना चाहोगे तो नीचे कर देना, फास्ट करना चाहते हो तो ऊपर कर देना, ठीक है। और यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट कर लेना है।
ठीक है, तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके का स्लो मोशन किया है, कहीं पे फास्ट है कहीं पे स्लो है, मतलब कि स्टार्टिंग में नॉर्मल, फिर स्लो, फिर थोड़ा सा फास्ट, फिर स्लो, फिर फास्ट। ठीक है, तो इस तरीके से देखने में क्या है कि वीडियो अच्छा लगेगा। उसके बाद आप इसे डन कर देना। ठीक है, तो दो काम हमने कर लिया है, slow motion and colour grading. अब उसके बाद हमें यहाँ पे जस्ट सेक इफेक्ट जो इसमें है वो ऐड करना होगा। जैसे कि यहाँ आप अगर देखो, मैं थोड़ा सा इसे जूम कर देता हूँ क्योंकि ये तो कुछ ज़्यादा ही छोटा हो गया है। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें एक सेक इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा होगा, जो कि अभी हम सीखने वाले हैं कैसे ऐड कर सकते हैं ये वाला सेक इफेक्ट। ठीक है, तो इसे ऐड करना काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा। सबसे पहले आप अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करो एंड हम इसे प्ले कर लेते हैं और देखते हैं कहाँ हमें सेक इफेक्ट ऐड करना है। तो ये जो सेक इफेक्ट है वो यहाँ से शुरू हो रहा है। ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ से। तो आपको क्या करना है, अपनी वीडियो को यहाँ पे स्प्लिट कर देना है। देन जहाँ तक ये सेक इफेक्ट होगा वहाँ तक आपको स्प्लिट कर देना है वीडियो को। एंड आई थिंक ये यहाँ तक है। ठीक है, जहाँ तक ये जूम आउट हो रहा है। तो यहाँ पे आके जस्ट आपको अपनी वीडियो को स्प्लिट कर देना है। ठीक है, तो स्प्लिट कर दोगे, ये छोटा सा पार्ट आपको मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना। उसके बाद एनिमेशन में आप चले जाना, देन यहाँ पे कॉम्बो में आपको जाना है और कॉम्बो में ये वाला इफेक्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये जो है वो एक स्लाइड वाला इफेक्ट है, ये देख सकते हो, स्लाइड एंड वेव वाला। इसे आपको सेलेक्ट करके डन कर देना, तो आप देख पाओगे बिल्कुल सेम यहाँ पे हमारा इफेक्ट ऐड हो गया। ठीक है, अब उसके बाद ये जो नेक्स्ट वाला क्लिप है इसमें भी एक सेक इफेक्ट इन्होंने ऐड किया है, तो उसके लिए फिर से इसके ऊपर क्लिक करेंगे, एनिमेशन में हम चले जाएंगे और एनिमेशन में आपको इस बार कॉम्बो में नहीं जाना है, इस बार इन में ही रहना है। और लास्ट में आप आओगे तो एक आपको रॉक हॉरिजॉन्टल मिलेगा, इसे सेलेक्ट करके जस्ट आप डन कर देना। तो ये दो जो सेक इफेक्ट है वो यहाँ ऐड हो चुके, देख सकते हो बिल्कुल सेम सेक इफेक्ट हमने यहाँ ऐड कर लिया। उसके बाद एक और यहाँ पे है, देख सकते हो आप। ठीक है, तो ये जो सेक इफेक्ट है वो हमारा आई थिंक रॉक हॉरिजॉन्टल है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसे भी ऐड करने के लिए बिल्कुल सेम तरीका होगा, आपको जस्ट यहाँ पे अपने वीडियो को स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट करने के बाद एनिमेशन में आपको जाना है, एनिमेशन में आपको फिर से काफ़ी सारे यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो इनमें से आप क्या करो, इनमें ही रहो एंड तो पूरा लास्ट में आपको आ जाना है और यहाँ पे आपको एक रॉक वर्टिकल मिलेगा, इसे सेलेक्ट कर देना, सेम इफेक्ट आ जाएगा। देन आपको डन करना है। अब एक्स्ट्रा पार्ट जो है हमारी वीडियो में उसे यहाँ से ट्रिम कर देते हैं, एक्स्ट्रा क्यों रखना। ठीक है, तो इस तरीके से करके यहाँ पे सेक इफेक्ट हमने ऐड कर लिया। तो तीन काम हम कर चुके हैं, colour grading, slow motion, shake effect. अब उसके बाद हम यहाँ देखते हैं इनमें जो इफेक्ट्स ऐड किया गया है उसे कैसे ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल होगा इफेक्ट्स को ऐड करना। इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आप चले जाना, वीडियो इफेक्ट के ऊपर आपको चले जाना एंड उसके बाद ये जो ओपनिंग वाला सीन है ना, इसके लिए आपको जस्ट यहाँ ओपनिंग एंड क्लोजिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना।
स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक मिल जाएगा वर्टिकल ओपन, ठीक है। इसे सेलेक्ट करना है और जस्ट डन कर देना है। देन इसका जो ड्यूरेशन होगा उसे आप उस वीडियो में आप देख लेना कहाँ तक है, उतना ही दूर तक इसे आपको रख देना है। तो यहाँ तक है, सो इतना दूर तक हम रखेंगे एंड डन कर देंगे। तो ये जो वर्टिकल वाला ओपनिंग वाला सीन है वो बन गया। उसके बाद यहाँ पे एक blur effect है। blur effect ना मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि लास्ट में ऐड करना है, ठीक है, क्योंकि blur effect ऐड करने के बाद थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा सा ही लेकिन कैपकट लैग करता है, ठीक है। अभी हम और जो इसमें इफेक्ट है उनके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप एक देख सकते हो कुछ इस तरीके का करके, I think ये निगेटिव इफेक्ट है, ठीक है, निगेटिव इफेक्ट है, इसे हमें यहाँ ऐड करना पड़ेगा। तो जस्ट हम क्या करेंगे कि सबसे पहले देख लेंगे कहाँ से इफेक्ट आ रहा है। ये इफेक्ट स्टार्ट हो रहा है हमारा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएंगे। उसके बाद वीडियो इफेक्ट में आप क्लिक करना एंड यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो नाइट क्लब का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इसमें आप आ जाना, यहाँ आप स्क्रॉल करोगे तो आपको निगेटिव नाम से एक इफेक्ट मिल जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है और जस्ट डन कर देना है। अब इसका जो ड्यूरेशन है उसे बस इस बीट तक ही रखना, मीन्स यहाँ तक जहाँ पे आपका सेक इफेक्ट आ रहा है उससे पहले तक रखना है, ठीक है। तो आप देख पाओगे यहाँ पे सेम इफेक्ट हमारा ऐड हो गया। थोड़ा सा लेट से आ रहा है तो थोड़ा सा आगे कर देंगे, ओके। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे इफेक्ट ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक ये वाला इफेक्ट है, देख सकते हो, ठीक है। तो उसे ऐड करने के लिए जस्ट आपको बॉडी इफेक्ट में जाना है, बॉडी इफेक्ट में, इस बार इफेक्ट में नहीं आना है, बॉडी इफेक्ट में जाना है। उसके बाद स्ट्रोक में आपको चले जाना एंड यहाँ पे आपको ये वाला जो है वो मिल जाएगा, ठीक है, स्ट्रीमर करके रहेगा, इसे सेलेक्ट कर देना एंड उसके बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद इसका जो ड्यूरेशन है उसे आपको इसी फर्स्ट मीन्स ये वाला क्लिप जितना दूर तक है उतना ही दूर तक रखना है, ठीक है। तो ये वाला भी इफेक्ट ऐड हो गया। और इफेक्ट है जो कि स्ट्रॉब है, मीन्स पूरा वीडियो में आप देख रहे होगे कहीं कहीं पे फ्लैश फ्लैश इफेक्ट आ रहा है, तो फ्लैश इफेक्ट नहीं, वो एक स्ट्रॉब इफेक्ट है, ठीक है। तो उसे ऐड करने के लिए वो जो है ना सेक इफेक्ट के बाद ऐड हुआ है, तो सेक इफेक्ट के पास आना, वीडियो इफेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको फिर से नाइट क्लब में चले जाना है। यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो स्ट्रॉब का एक आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस स्ट्रॉब इफेक्ट को आपको सेलेक्ट करके जस्ट डन कर देना है एंड इसे पूरे वीडियो के लास्ट तक रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सारा हमने ऐड कर दिया इफेक्ट। स्टार्टिंग में ओपनिंग वाला, उसके बाद यहाँ पे ये ए निगेटिव वाला, ठीक है। देन उसके बाद इसमें स्ट्रॉब और ये वाला लाइनिंग, देन आगे तो कोई इफेक्ट नहीं है तो कुछ नहीं ऐड करना है। अब एक सिर्फ लेंस blur effect हमें ऐड करना है, तो उसे ऐड करने के लिए जस्ट आप वीडियो इफेक्ट को फिर से क्लिक करना, यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में आ जाना है ओपनिंग एंड क्लोजिंग और इससे हेलो ब्लर को सेलेक्ट करके डन कर देना है। देन इसका जो ड्यूरेशन होगा थोड़ा सा आप इंक्रीज कर देना और हो गया एडिटिंग, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये वीडियो को एडिट कर सकते हो, देख सकते हो बिल्कुल सेम हमने यहाँ पे एडिट कर लिया है। लेंस blur effect तो थोड़ा ज़्यादा टाइम तक है, ठीक है, तो आप इसे यहाँ तक रख देना।
एंड कंप्लीट। ओके, तो इस तरीके से करके आप ये वीडियो को एडिट कर सकते हो। अब इस छोटी सी वीडियो के तो हमें काम नहीं, क्योंकि इससे तो हमें सिर्फ सीखना था, जो कि हमने सीख के देख के सारा एडिटिंग कर लिया। तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड इसे डिलीट कर देंगे। ओके, तो आप देख सकते हो हमारा जो वीडियो है वो कम्प्लीटली यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको इस वीडियो को क्रिएट करना होता है, बहुत ही ईजी है, ठीक है। क्रिएट हो चुका। अब इसे डिवाइस में सेव करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करना। फ्रेम रेट को आप यहाँ से 60 रख देना, काफ़ी सही रहेगा क्योंकि हमने स्लो मोशन किया। कोड रेट को पूरा मैक्स करके इसे एक्सपोर्ट कर देना। ओके, इस तरीके से वीडियो को बनाया जाता है। मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।